Hello everyone, welcome in Programming Brain channel. तो आज हम नए वीडियो के साथ जिसमें हम प्रोग्राम बनाने वाले हैं ऑब्जेक्ट को पॉइंटर बना करके, यानी कि अगर हम ऑब्जेक्ट पॉइंटर टाइप लेते हैं तो हम मेंबर फंक्शंस को या डेटा मेंबर्स को कैसे एक्सेस करेंगे। पॉइंटर्स आपने पहले भी पढ़ा होगा, तो let's start program with pointers to objects. अगर आप आज पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें and also click the bell icon ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप तुरंत वीडियो देख सकें। तो चलिए बनाते हैं प्रोग्राम। अब देखिए हमारा जो पॉइंटर्स है, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि आपने पहले पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ आप सी के वीडियोस में ज़रूर एक बार पढ़ लें और कंसेप्ट्स अपने क्लियर कर लें, क्योंकि कंसेप्ट्स पॉइंटर्स के सेम ही होंगे, चाहे आप सी में यूज़ करें, C plus plus में यूज़ करें या अदर लैंग्वेजेस में यूज़ करें। बेसिक लैंग्वेज तो हमारी सी ही है, तो जो पॉइंटर्स का कंसेप्ट हम सी में पढ़ेंगे वही आगे भी हम पढ़ेंगे। तो इसलिए आप अपने पॉइंटर्स के कंसेप्ट्स को प्लीज़ ज़रूर क्लियर कर लें अगर आपके क्लियर नहीं है, क्योंकि वहाँ मैंने लोकेशंस बना करके आपको समझाया हुआ है पॉइंटर्स, तो उसको एक बार ज़रूर आप पढ़ लें। पॉइंटर्स दूसरे वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब वो वेरिएबल हमारा क्लास का ऑब्जेक्ट भी हो सकता है और सिंपल वेरिएबल्स भी हो सकते हैं। तो चलिए पहले हम पढ़ते हैं क्या है, how to use pointers to access the class members. Yes, class members को एक्सेस करने के लिए हम पॉइंटर्स कैसे यूज करते हैं। A pointer can point to an object created by a class. और जो पॉइंटर है ये एक ऑब्जेक्ट को भी पॉइंट कर सकता है जो कि ऑब्जेक्ट आपका किसके द्वारा क्रिएटेड है, एक क्लास के द्वारा। तो देखिए इसका पहले मैंने सिंटेक्स समझाया आपको। ए बी सी हमारा क्लास नेम है, ओ बी जे हमारा ऑब्जेक्ट नेम है। तो O B J is the variable of A B C, we can say this, यानी कि ए बी सी का ऑब्जेक्ट है, ए बी सी का वेरिएबल है, आप बोल सकते हो। दूसरा जो हमने ऑब्जेक्ट लिया पॉइंटर टाइप लिया है। देखिए A B C pointer P T R equal to address of O B J. Yes, इस ओ बी जे का एड्रेस स्टोर किया हुआ है इसमें। जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि पॉइंटर टाइप जो वेरिएबल है, जो ऑब्जेक्ट है, वो किसी दूसरे ऑब्जेक्ट का या किसी दूसरे वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करने के लिए यूज होता है। तो देखिए यहाँ पे पॉइंटर टाइप वेरिएबल है पी टी आर और किसका, ए बी सी का। आगे अब हम इनको प्रोग्राम में यूज करते हैं। चलिए किस तरह से हम पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट बना करके क्लास के डेटा मेंबर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा प्रोग्राम है। पहले दोनों हेडर फाइल ओपन कर ली हमने। ए बी सी नाम की क्लास है, दो डेटा मेंबर्स हैं, X and Y. X आपका इंटीजर है, वाई हमारा फ्लोट है। पब्लिक के अंदर गेट वैल्यू एक फंक्शन लिया जिसमें जो भी वैल्यूज हम मेन फंक्शन में कॉल करते हैं इसमें पास करेंगे वो ए एंड बी में स्टोर करेगा और एक्स वाई में स्टोर हो जाएंगी ए बी के थ्रू। डिस्प्ले में इन दोनों को डिस्प्ले करा दिया एक्स और वाई को, क्योंकि हम सिंपल एक पॉइंटर का यूज करके देख रहे हैं बस। सिंपल तो आपने क्लासेस बनाई हैं, ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं, मेंबर्स एक्सेस किए हैं, लेकिन आज हम पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट के साथ एक्सेस करने वाले हैं। यहाँ पे हमारा क्लास क्लोज हो गया। अब ये मैंने एक वेरिएबल लिया साइज और उसमें कांस्टेंट वैल्यू ले ली टू, कांस्टेंट वैल्यू स्टोर कर दी साइज में टू। It means ये है कि हम जो आगे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं वो दो मेंबर्स के लिए यूज करने वाले हैं। अगर आपको ज़्यादा मेंबर्स के लिए यूज़ करना है, ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज़ करना है, तो आप यहाँ पे उतने नंबर ऑफ टाइम्स इसको इंक्रीज कर दीजिए। तो देखिए मेन के अंदर ए बी सी क्लास का नेम नेम है हमारा और पॉइंटर ओ बी जे एक हमने वेरिएबल क्रिएट किया पॉइंटर टाइप, और उसमें हमने डायनामिक मेमोरी एलोकेट कर दी कितने साइज की, टू साइज की है हमारी। टू साइज का मतलब है it means ये दो ऑब्जेक्ट्स के लिए वर्क करेगा। तो देखिए आगे ए बी सी एक हमने और वेरिएबल क्रिएट किया, ऑब्जेक्ट क्रिएट किया पॉइंटर के इक्वल टू, यहाँ हमने ये पी नहीं होना चाहिए, हमारा होना चाहिए ओ बी जे, क्योंकि हमारा जो ये ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया है ये वो ओ बी जे नाम का है। हम ओ बी जे का एड्रेस स्टोर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे, क्योंकि हम अगर सिंपल ऑब्जेक्ट क्रिएट करते विदाउट पॉइंटर तब भी आप मेंबर्स को एक्सेस कर सकते थे, लेकिन अभी हमें पॉइंटर्स का यूज करना है तो दो वैल्यू हमें लेनी है एक्स एंड वाई के लिए। तो हमने एक वेरिएबल ले लिया पी, एक वेरिएबल ले लिया डी, और पी हमारा इंटीजर है, डी हमारा फ्लोट है। एक मैंने आई वेरिएबल लिया जो लूप के लिए यूज करेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे लूप चलाया हमने, आई जीरो से चले और साइज जितना हमारा साइज होगा उतने तक चलेगा और एक एक करके आगे बढ़ेगा। तो आई हमारा टू है, टू टाइम चलेगा, पहली बार में जीरो है। ब्लॉक के अंदर आके क्या करेगा, C out enter the data, cin करो पी और डी के लिए। तो एक इंटीजर होगी, एक आपकी फ्लोट वैल्यू होगी। अब हम पॉइंटर हम ओ बी जे का यूज कर रहे हैं। देखिए ऑब्जेक्ट ओ बी जे और पॉइंटर टाइप अगर ऑब्जेक्ट है हमारा तो हम एरो का यूज करेंगे, ना कि डॉट। अगर पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट है, ओ बी जे एरो गेट वैल्यू आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, गेट वैल्यू, क्योंकि हमारा जो फंक्शन का नेम है वो गेट वैल्यू है। एक बार चेक भी कर लेते हैं हम लोग। यस, ये देखिए गेट वैल्यू।
गेट वैल्यू फंक्शन को कॉल किया और उसमें p और d की वैल्यू पास कर दी, एक इंटीजर एक फ्लोट। एंड then तो एक मेंबर्स के लिए उसने वैल्यूज ट्रांसफर कर दी और x and y में स्टोर कर दी। फिर O B J plus plus next वाले के लिए वैल्यू लेगा, फिर वापस लूप में गया, अब I one हो गया, कंडीशन अभी भी ट्रू है। फिर एंटर the data आपने कहा ब्लॉक के अंदर, और P and D के लिए वैल्यू हमने दोबारा एंटर की। हम डायनामिक एंटर कर रहे हैं वैल्यू, यहाँ पे कीबोर्ड से एंटर कर रहे हैं, देखिए एट the run time, और उन्हीं वैल्यूज को हम फंक्शन कॉल करते हैं इसमें ट्रांसफर कर रहे हैं। O B J arrow get value P comma D value को गेट वैल्यू फंक्शन में पास कर दिया, और एक्स वाई वैल्यू को अगेन इनिशियलाइज कर देंगे हम सेकंड वैल्यू के साथ। फिर O B J plus plus next increase हो गया, बट वापस जब ये लूप में जाएगा तो यहाँ पे आई टू हो जाएगा और ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। कंडीशन फॉल्स होने पे ब्लॉक से बाहर आ जाएगा। अब हमारा जो O B J का पॉइंटर है, आप देख रहे हो, ये थर्ड लोकेशन पे पहुंच चुका है। जीरो लोकेशन पे इसने वैल्यू ली जीरो के लिए, और फिर वन के लिए वैल्यू ली, फिर जब टू हुआ तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो हमारा ऑब्जेक्ट जो है सेकंड लोकेशन पे है। लेकिन अब हमें के ऑब्जेक्ट की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि हमारा जो ऑब्जेक्ट है अब ये सेकंड लोकेशन पे है और हमें जो रिकॉर्ड्स डिस्प्ले करने हैं वो फर्स्ट लोकेशन से डिस्प्ले करने हैं। तो हमारे पास जो पॉइंटर है वो होना चाहिए जिसमें बेस एड्रेस होगा ऑब्जेक्ट का। तो देखिए हमने के में स्टोर किया हुआ है यहाँ पे। तो जब हम दोबारा से लूप चलाया हमने आई का, तो देखिए के एरो डिस्प्ले, पहले डिस्प्ले फंक्शन को कॉल करेगा और उसमें एक्स वाई वैल्यू को डिस्प्ले कर देगा। फिर के प्लस प्लस, अब नेक्स्ट लोकेशन पे पहुंच गया, फिर वापस लूप में गया, अब वन हो गया आई, कंडीशन ट्रू है। फिर इसने के एरो डिस्प्ले, अब वन वाले लोकेशन की वैल्यूज को डिस्प्ले कर दिया, फिर प्लस प्लस, लेकिन यहाँ कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, ब्लॉक से बाहर आ जाएगा एंड then return zero. तो ये था कि अगर हमें पॉइंटर्स का यूज करना है ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए तो कैसे करेंगे। तो चलिए इस प्रोग्राम को हम रन करके भी देख लेते हैं कंप्यूटर में। तो देखिए ये हमारा प्रोग्राम जो अभी हमने एग्जीक्यूट किया, अब उसको हम रन करके देख रहे हैं कि क्या जो हमने एग्जीक्यूशन किया वो सही किया या कहीं ऐसा तो नहीं आउटपुट हमारा गलत आ रहा है। तो देखिए ये ए बी सी नाम का क्लास है, एक्स वाई दो मेंबर्स हैं, गेट वैल्यू में वैल्यू ले ली, डिस्प्ले में डिस्प्ले कर दी और कांस्टेंट वेरिएबल ले लिया साइज, और यहाँ हमने मेन के अंदर ऑब्जेक्ट एक पॉइंटर टाइप लिया ओ बी जे, जिसमें मेमोरी एलोकेट की टू साइज की, और एक ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया के, वो भी पॉइंटर टाइप लिया और जिसमें हमने ओ बी जे का एड्रेस ट्रांसफर कर दिया।
नेक्स्ट दो वेरिएबल लिए हमने, एक s integer, t float type और आई हमने लूप के लिए लिया। सेम लूप चला करके वैल्यूज स्कैन की, सी इन करने के बाद हमने गेट वैल्यू फंक्शन को कॉल किया और उसमें दोनों वैल्यू पास कर दी। फिर ओ बी जे को इंक्रीज किया, नेक्स्ट वैल्यू स्कैन की एंड then उसको भी गेट वैल्यू के थ्रू इनिशियलाइज कर दिया एक्स एंड वाई को। तो मैंने ये स्टेटमेंट जानबूझ के डिस्प्ले कराई है एक, ताकि आपको ये क्लियर हो कि हमें दूसरे ऑब्जेक्ट के की क्यों ज़रूरत पड़ी। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में हमारा जो ओ बी जे है वो सेकंड लोकेशन पे जहाँ कुछ भी नहीं है, क्योंकि इंक्रीज तो हुआ यहाँ से, लेकिन यहाँ लूप हमारा कंडीशन फॉल्स हो गई तो लूप से बाहर आ गया। ओ बी जे हमारा सेकंड लोकेशन पे था जहाँ कोई वैल्यू ही नहीं है। तो जब हम इसको सी आउट ओ बी जे के साथ डिस्प्ले फंक्शन कॉल करेंगे तो ये क्या डिस्प्ले करेगा अभी, गार्बेज वैल्यू, क्योंकि हमें स्टार्टिंग से डिस्प्ले करानी होंगी वैल्यूज। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसके पास स्टार्टिंग का रेफरेंस होना चाहिए। तो देखिए यहाँ इसीलिए हमने ओ बी जे का रेफरेंस के में स्टोर करके रखा है। तो अब जब दोबारा हम लूप चलाएंगे आई का, तो उसके अंदर हम के के साथ डिस्प्ले फंक्शन को कॉल करेंगे। तो पहली बार में एक्स एंड वाई की वैल्यू डिस्प्ले कर देगा जो भी हमने फर्स्ट टाइम में पास की थी। फिर के प्लस प्लस सेकंड वाले के लिए वैल्यू डिस्प्ले करेगा जो भी हमने सेकंड टाइम में यहाँ से पास की थी। एंड अगेन ये प्लस प्लस होगा, लेकिन कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो ये लूप से बाहर आ जाएगा।
देखिए यहाँ पे हमें ये सी आउट देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम डिस्प्ले फंक्शन कॉल कर रहे हैं, तो ये सीधा डिस्प्ले में जा करके एक्स एंड वाई की वैल्यू को डिस्प्ले कर देगा। तो हमें यहाँ पे सी आउट देने की ज़रूरत नहीं है, बिना सी आउट के हम यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम रन करते हैं इसको, कंट्रोल एफ नाइन।
ये देखिए हमसे एक्स एंड वाई की वैल्यू मांग रहे हैं। तो सपोज पहली हमारी इंटीजर वैल्यू हमने वन दे दी और हमारी जो डेसिमल वैल्यू है फ्लोट टू पॉइंट फाइव दे दी। अब दूसरी वैल्यू मांग रहा है हमसे, सपोज हमने ट्वेंटी थ्री दे दी इंटीजर वैल्यू और फोर पॉइंट फाइव दे दिया हमने फ्लोट वैल्यू। अब यहाँ देखिए हमने डिस्प्ले फंक्शन जो कॉल किया था मैंने, उसमें एक्स जीरो और वाई जीरो प्रिंट कर रहा है। देखिए क्योंकि डिस्प्ले फंक्शन में तो एक्स और वाई को डिस्प्ले किया है हमने, तो उनमें तो अभी जहाँ पे ओ बी जे लास्ट में जिस लोकेशन पे है वहाँ तो कोई वैल्यू ही नहीं है। तो देखिए वहाँ पे उसने क्या डिस्प्ले कर दिया, garbage one eight four two, ये गार्बेज वैल्यू है हमारी। और उसके बाद देखिए जो हमने डिस्प्ले फंक्शन कॉल किया तो x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू पॉइंट फाइव, x की वैल्यू ट्वेंटी थ्री, y की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव, ये डिस्प्ले कर दिया। तो ये आउटपुट बिल्कुल सही है।
This will be output of this program. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें and also click the bell icon ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप तुरंत वीडियो देख सकें। तो आप साथ साथ जरा कमेंट भी करते रहा करो। Thank you very much.